आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है इस नई वीडियो में। लेके आए हैं आपके लिए दो पेयर SBI और PNB, इंडिया के लार्जेस्ट पीएसयू बैंक। दोनों में बड़ी गिरावट आई है, पांच पांच परसेंट दोनों शेयर गिरे हुए हैं। कोई बड़ी बात हो रही है यहां पर, पूरा सरल भाषा में व्याख्या की जाएगी और बताया जाएगा आपकी क्या रणनीति होनी चाहिए। क्या यह पहले से बताया जा सकता था? जी हां दोस्तों, हमने paid members को ऑलरेडी आज के दिन शॉर्टिंग की सलाह दी हुई है और मॉर्निंग से हम लोग शॉर्ट करके बैठे हुए हैं और देखिए कितना अच्छा रिटर्न हमारे व्यूअर्स को मिला होगा जो हमारे paid members हैं। आइए चलकर बात करते हैं पहले SBI और PNB के बारे में। तो सबसे पहले फंडामेंटली दोनों अच्छे बैंक हैं, बैंकों में कोई खराबी नहीं है, बट हो क्या रहा है, बजट की वजह से बहुत तेज ऊपर चले गए थे। इतनी ऊपर जाने के बाद थोड़ा सस्ताना जरूर बनता है। Please consult your financial adviser before investing and trading. अब अगर हम बात करें बजट रैली की, तो देखिए बजट रैली ने बड़ा शानदार रैली दिखाई है इसको। अगर आप बैंकिंग सेक्टर को देखें सबसे पहले, तो बैंकिंग सेक्टर में आप डेली चार्ट पर देखेंगे तो देखिए बैंकिंग सेक्टर ने बहुत बड़ी ऊंची ऊंचाई लगाई है यहां पर। तीस हजार से बढ़कर करीब करीब सैंतीस हजार, इक्कीस परसेंट चढ़ जाना महज दो हफ्ते के अंदर कोई छोटी बात नहीं होती है। और ये थ्री ब्लैक क्रो जो फॉर्मेशन हुई थी वो एक क्लियर इंडिकेशन था कि सेवेंटी परसेंट से ज्यादा प्रोबेबिलिटी केस है कि आज का मार्केट नीचे जाएगा। हमने वीडियो ऑलरेडी रिलीज कर दिया है, निफ्टी का जो हमने शॉर्ट किया था अब से पंद्रह मिनट पहले, उसको देख सकते हैं, लिंक यहां दिया हुआ है, आपको पता लगेगा सारे वीडियो के डिटेल्ड एनालिसिस। और ये वीडियो एजुकेशन पर्पस के लिए हमने मेंबर्स को मॉर्निंग में ही भेज दिया था हम क्या करने वाले थे। देखिए मार्केट खुलने से पहले ही जो एनालिसिस करके हम बताते हैं वैसे आपको फायदा मिलता है। शेयर मार्केट में अपने पैसे को प्रोटेक्शन भी करनी चाहिए। यह एक बहुत अच्छी हेजिंग फैसिलिटी है जिसके थ्रू आप फ्यूचर एंड ऑप्शन में अपने पोर्टफोलियो को बल्कि कम होने से बजाय बढ़ा सकते हैं इनफैक्ट, तो वो अच्छी बात है। और देखिए आज ज्यादातर बैंकिंग सेक्टर नीचे गिरे हुए हैं। SBI बैंक करीब चार परसेंट और PNB बैंक कुछ देर पहले पांच परसेंट था, अभी चार परसेंट गिरा हुआ है यहां पर। तो बजट रैली लग रहा है अभी फिजल्ड आउट हो रही है और यहां पर ये ओवरबोर्ड जोन में था। आइए कैसे कह रहे हैं ओवरबोर्ड जोन, सबसे पहले एक एक शेयर को लेकर चलेंगे और समझाएंगे ओवरबोर्ड जोन क्यों कह रहे हैं। थोड़ा टाइम दीजिएगा टेक्निकल समझने के लिए। SBI के चार्ट सारे पुल करके रखे हुए हैं। तो देखिए SBI का अगर हम आरएसआई का लेवल देखें इक्यासी के आसपास चल रहा था। अस्सी के ऊपर किसी भी शेयर में इंडिविजुअली स्टॉक पॉइजन हो जाता है, वहां पर मत खरीदिएगा। कमेंट में बताइएगा दोस्तों, अगर किसी ने आपको चार सौ के ऊपर खरीदने की सलाह दी होगी तो आपको एक बार जरा कॉशियस होकर सोचना पड़ेगा क्या आपको उनकी सलाह माननी चाहिए कि नहीं माननी चाहिए। हमने यहां पर चार सौ के ऊपर बाय करने की रिकमेंडेशन नहीं दिया क्योंकि ये ओवरबोर्ड जोन दिख रहा है क्लियरली। मैकडी ने डाइवर्जेंस शुरू कर दिया था कल ही। ये देखिए कल की ब्लैक बार कितनी बड़ी बन रही है यहां पर आज के रेफरेंस में। तो ये यहां पर भी एक सेलिंग पैटर्न आ रहा है। पिछले सात दिनों से मैकडी का जो मोमेंटम है लूज होता जा रहा है, जो कि एक साइन होता है, अर्ली साइन होता है मैकडी के रेफरेंस में। टेक्निकल एनालिसिस जब आप करेंगे तो आपको पता लगेगा। बुलियंजर बैंड, बुलियंजर बैंड ने यहां पर तीन कैंडल बाहर निकाली थी, तो उसका मतलब यह था कि यहां से रिट्रेसमेंट होना जरूरी है। और हो सकता है हम गलत थे, जी हां हम बिल्कुल गलत थे, इसके ऊपर भी चला गया था। बट देखिए दोस्तों आपको पेशेंटली वेट करना होता है। अगर आपने किसी ने यहां पर शॉर्ट किया चार सौ, तो कुछ आपको शॉर्टिंग के लिए साथ ही साथ में आपको स्टॉप लॉस भी रखना पड़ेगा और उसके बाद में आपको देखिए अब वो फायदा मिल रहा है उसका, और अभी आगे ये और कंटिन्यू रहेगा सेलिंग का, जो स्पेशल न्यूज है वो आगे बताएंगे क्यों गिर रहा है। अब यही चीज अगर हम बुल एलिगेटर इंडिकेटर के बेसिस पर देखें तो सबसे पहला सपोर्ट जो है 384 के आसपास है, और अगर ये टूटता है तो ये गैप फिल, जो गैप बना हुआ है यहां पर 360 से लेकर 380 के आसपास का, ये फिल करने के लिए आएगा, जो कि एक अच्छा जोन रहेगा स्टॉक के लिए लॉन्ग टर्म में। अब यही चीज अगर हम PNB को देखें तो देखिए दोनों स्टॉक का पूरा टेक्निकल एनालिसिस आपको बताया जाएगा। अगर PNB का देखें तो PNB के एलिगेटर इंडिकेटर के एनालिसिस के बेसिस पर हमने जो यहां पर बताया है, पहले इसको हटा देते हैं यहां से, तो देखिए एलिगेटर इंडिकेटर के बेसिस पर इसने अभी भी यहां पर मोमेंटम पूरा दिखा रहा है ऊपर, पर 38 के आसपास ये यहां पर सपोर्ट रहेगा इसका। इसके अलावा अगर हम बुलिंजर बैंड देखें PNB का, तो PNB का बुलिंजर बैंड थोड़ा सा इनफैक्ट बेटर है कंपेयर टू SBI के। तो देखिए यहां पर अभी तक इसने दो दिनों तक कोई ऊपर मूवमेंट नहीं किया था, पर ऊपर के रेंज पर आपको खरीदना नहीं चाहिए, वहां पर वहां पर कभी मत खरीदिएगा। ये रिट्रेस करे, हो सकता है 39 40 के आसपास आके वहां पर आप चाहें तो उसको खरीद सकते हैं, पर अभी ऊपर के लेवल पर मत खरीदिए। वही सेम केस अगर हम यहां पर मैकडी का देखें हाल PNB के दृष्टि से, तो इसने अभी मोमेंटम यहां पर पॉजिटिव रखा हुआ है। जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो है आरएसआई का लेवल। तो देखिए आरएसआई को अगर यहां पर देखेंगे आप तो आरएसआई का लेवल अभी यहां पर 64 के आसपास था, कल यहां पर 70 के आसपास था। तो ये क्योंकि PNB इतना तगड़ा स्टॉक नहीं है जितना SBI है, उसके बेसिस पर यहां पर भी थोड़ा सा एक पॉज होने की संभावना है। तो टेक्निकली ये ओवरबोर्ड जोन में थे, जिसकी वजह से दोनों के दोनों पेयर यहां पर अभी नीचे गिर रहे हैं। और जो प्राइवेटाइजेशन की बात चल रही है उसमें अच्छा दम है, बहुत बढ़िया है, बट इतनी लंबी रैली के बाद थोड़ा सा सस्ताना एक लाजमी चीज है जो कि यहां पर बनेगा। चैनल का फाइव एफ रूल हमेशा ध्यान रखना दोस्तों, आपकी वेल्थ प्रोटेक्शन के काम आएगा। और यहां पर जो मेन न्यूज है वो यह है FII are now in selling mode. आज मॉर्निंग से ही और कल से इनफैक्ट एफआईआई की जो डाटा आ रहा है एक्सचेंज से, वो रियल टाइम डाटा हमारे पास आता है, उसमें यहां पर इन्होंने शॉर्टिंग शुरू कर दी है। तो ये आपको थोड़ा सा संभल के रहने की जरूरत है, और इसी वजह से हमने खुद से और अपने paid members को शॉर्टिंग कराई हुई है निफ्टी की, उसका लिंक यहां पर दिया हुआ वीडियो में, या फिर हमारे चैनल के वीडियो के लिंक देख सकते हैं निफ्टी क्यों गिर रहा है उसके बारे में आपको पता लग जाएगा। बायर्स और सेलर की जद्दोजहद में अभी यहां पर सेलर का पलड़ा बहुत भारी रहेगा कुछ दिनों के लिए, तो थोड़ा सा सस्ताने की दीजिए इसको स्टॉक्स को, उसके बाद फिर से आप री एंट्री कर सकते हैं। टेक्निकली ये यहां पर ओवरबोर्ड जोन में है, यहां हम इसको खरीदने की सलाह नहीं देंगे। हो सकता है बहुत सारे दर्शक इस वीडियो को डिसलाइक करें, बट हमारे चैनल का प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है आपको एजुकेशन प्रोवाइड करना, गलत सलाह नहीं देंगे। जैसे आपको ठीक लगे आपको आप, आपका अपना पैसा अभी भी खरीद सकते हैं, लॉन्ग टर्म के लिए दोनों स्टॉक अच्छे हैं, आप चाहे तो खरीदिए, बट अगर आपको जहां पर 400 शेयर मिल सकते हैं, अगर वहां पर 500 शेयर मिल जाएंगे तो कोई बुरी बात है क्या? कमेंट में जरूर बताना दोस्तों। कंक्लूजन की दृष्टि से अभी थोड़ा सा इसको पॉज करने दीजिए, हम रेगुलर वीडियो बनाएंगे SBI और PNB के, जहां पर एंट्री करनी है तो वहां पर कर सकते हैं। दोस्तों स्टॉक मार्केट में लर्निंग करनी है और Day Trading कर अगर आपको पैसा कमाना है तो आपको चीजों की बारीकियों को समझना होगा, हर एंगल से आपको समझना होगा और आपको मेंटर की जरूरत है, तो इसके लिए हमारी पेड मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हैं। तरीका बहुत साधारण है, आप वर्कशॉप ज्वाइन कीजिए, उसके साथ में आपको मेल ड्रॉप करना है bhavnadhir number seven at the Gmail dot com. चार वीडियो प्रस्तुत है। जय हिंद, जय भारत।